अस्सलाम वालेकुम bikers, welcome to um vlogs। So bikers, आज की जो हमारी वीडियो है वो है yamaha की न्यू प्राइस लिस्ट के ऊपर। yamaha ने अपनी प्राइस लिस्ट को रिवाइज़ कर दिया है। सेकेंड ऑफ November से इनकी जो प्राइजेस हैं वो इम्प्लीमेंट हो जाएंगी। तो सेकेंड November से आपको नई प्राइजेस मिलेंगी। अब yamaha के तमाम बाइक्स की जो प्राइजेस हैं वो चेंज हो गई हैं, कितनी कितनी हो गई हैं उसके बारे में चले हम बात करते हैं। So let's start the video. So guys, सबसे पहले हमारे पास जो बाइक है वो है Yamaha YB 125Z। तो Yamaha YB 125Z की जो लास्ट प्राइस थी वो थी two lakh eighty six thousand five hundred rupees, दो लाख छियासी हज़ार पाँच सौ रुपये इस बाइक की लास्ट प्राइस थी। और इस बाइक की प्राइस के अंदर सात हज़ार रुपये का इजाफा किया गया है और सात हज़ार के इजाफे के बाद इस बाइक की अब आपको न्यू प्राइस मिल रही है दो लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ रुपये, two lakh ninety three thousand five hundred rupees इस बाइक की न्यू प्राइस है। सो गाइस, अब yamaha के तमाम बाइक्स YBZ से लेकर YBR G तक आपको तीन लाख प्लस के ही मिलेंगे। अगर हम YBZ की बात कर लें तो YBZ की अभी मैंने आपको प्राइस बताई दो लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ रुपये, तो टू नाइन्टी थ्री फाइव हंड्रेड तो ये होगी इस बाइक की ओरिजिनल प्राइस। इसके बाद आपने इसके रजिस्ट्रेशन चार्जेस पे करने हैं और सारे बाकी जो एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं वो मिला के ये बाइक तीन लाख क्रॉस कर जाएगा। ये तीन लाख पाँच हज़ार से तीन लाख छः हज़ार रुपये तक आपको पड़ ले पड़ जाएगा ये बाइक। इसके बाद हम सेकंड बाइक की बात करें तो सेकंड बाइक हमारे पास है Yamaha YB 125Z DX। तो Yamaha YB 125Z DX की जो लास्ट प्राइस थी वो थी तीन लाख सात हज़ार रुपये, three lakh seven thousand rupees इस बाइक की लास्ट प्राइस थी। और इस बाइक की प्राइस के अंदर पचहत्तर सौ रुपये का इजाफा किया गया है और सेवेंटी फाइव हंड्रेड के इजाफे के बाद इस बाइक की अब आपको न्यू प्राइस मिल रही है तीन लाख चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये, three lakh fourteen thousand five hundred rupees इस बाइक की न्यू प्राइस है। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट बाइक है वो है yamaha ybr। तो yamaha ybr की जो लास्ट प्राइस थी वो थी तीन लाख पंद्रह हज़ार रुपये, three lakh fifteen thousand rupees इस बाइक की लास्ट प्राइस थी। और इस बाइक की प्राइस के अंदर सेवेंटी फाइव हंड्रेड का इजाफा किया गया है और पचहत्तर सौ के इजाफे के बाद इस बाइक की अब आपको न्यू प्राइस मिल रही है तीन लाख बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये, three lakh twenty two thousand five hundred rupees इस बाइक की न्यू प्राइस है। इसके बाद हमारे पास आता है Yamaha YBR G। Yamaha YBR G जो रेड एंड ब्लैक कलर के अंदर है उसकी आपको लास्ट प्राइस मिल रही थी तीन लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये, three lakh twenty eight thousand rupees इस बाइक की लास्ट प्राइस थी। और इस बाइक की प्राइस के अंदर आठ हज़ार रुपये का इजाफा किया गया है और आठ हज़ार के इजाफे के बाद इस बाइक की अब आपको न्यू प्राइस मिल रही है तीन लाख छत्तीस हज़ार रुपये, three lakh thirty six thousand rupees इस बाइक की न्यू प्राइस है। इसके बाद हमारे पास YBR G का ही ग्रे कलर आ जाता है। तो YBR G का जो ग्रे कलर है उसकी आपको लास्ट प्राइस मिल रही थी तीन लाख इकतीस हज़ार रुपये, three lakh thirty one thousand rupees इस बाइक की लास्ट प्राइस थी। और इस बाइक की प्राइस के अंदर भी आठ हज़ार का इजाफा किया गया है और आठ हज़ार के इजाफे के बाद इस बाइक की अब आपको न्यू प्राइस मिल रही है three lakh thirty nine thousand rupees, तीन लाख उनतालीस हज़ार रुपये इस बाइक की न्यू प्राइस है।
सो गाइस, प्राइसेस आपके सामने आ चुकी हैं सारे बाइक्स की। मैं एक दफ़ा दोबारा रिपीट कर देता हूँ। Yamaha YBZ की न्यू प्राइस है दो लाख तिरानवे हज़ार पाँच सौ रुपये। Yamaha YB125Z DX जो है उसकी न्यू प्राइस है तीन लाख चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये। Yamaha ybr की न्यू प्राइस है तीन लाख बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये। Yamaha ybr G जो रेड एंड ब्लैक कलर के अंदर है उसकी न्यू प्राइस है तीन लाख छत्तीस हज़ार रुपये। और Yamaha ybr G का जो डार्क ग्रे कलर है उसकी आपको न्यू प्राइस मिल रही है तीन लाख उनतालीस हज़ार रुपये। सो गाइस, आप इस बार yamaha को इस बात पे अप्रिशिएट कर सकते हैं कि yamaha ने इस बार अपने बाइक्स के अंदर कम प्राइजेस को बढ़ाया है, लेकिन बढ़ाया ज़रूर है। yamaha ने, इनका रिकॉर्ड है बल्कि, इन्होंने कम अज़ कम भी अपने बाइक के अंदर अठारह हज़ार रुपये बढ़ाया था और मैक्सिमम ये बाईस से पच्चीस सॉरी छब्बीस हज़ार तक पहुंच गए थे। और एक टाइम ऐसा था कि इन्होंने मिनिमम भी बीस हज़ार बढ़ाया था और मैक्सिमम छब्बीस हज़ार रुपये एक दफ़ा बाइक के अंदर बढ़ा दिया था। मतलब इन्फ्लेशन इनको कुछ ज़्यादा ही लड़ गई थी, बाकी किसी कंपनी को नहीं लड़ी, इस कंपनी को स्पेशल वखरी लड़ गई थी। बहरहाल वो टाइम गुजर गया है और अब आपके पास yamaha के तमाम बाइक्स कम अज़ कम आपको तीन लाख रुपए के मिलेंगे। ये टू नाइन्टी थ्री फाइव हंड्रेड वाली जो गेम है ये तो बाइक की ओरिजिनल प्राइस हो गई, इसके ऊपर आप जो रजिस्ट्रेशन चार्जेस पे करेंगे और वगैरह वगैरह, तो वो चार्जेस वगैरह मिला के आपके तीन लाख पाँच हज़ार, तीन लाख छः हज़ार ईजिली बन जाते हैं। अगर आप suzuki की बात करें तो suzuki GD 110S जो है उसकी फ़ाइल प्रोसेसिंग फ़ीस है नौ हज़ार रुपये सिर्फ। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि yamaha की फ़ाइल प्रोसेसिंग फ़ीस कितनी होगी, फिर उसमें वो रजिस्ट्रेशन चार्जेस वगैरह सारे सब कुछ आ जाता है। तो suzuki GD 110S के लिए जब नौ हज़ार रुपये वो चार्ज कर रहे हैं तो yamaha के लिए तो ये वैसे ही ज़्यादा चार्ज कर रहे होंगे। मतलब आप इस तरह आ, सोच लें कि तीन लाख पाँच हज़ार भी शायद मैं कम बता रहा हूँ, तीन लाख दस हज़ार तक आपको Yamaha YBZ simple अगर आप न्यू परचेज़ करते हैं तो आपको जा पड़ेगा रजिस्ट्रेशन वगैरह और फाइल प्रोसेसिंग वगैरह सब कुछ मिला के। सो गाइस, वैसे yamaha ने आपको टाइम नहीं दिया बिल्कुल भी कि आप yamaha का कोई भी बाइक पहले परचेज़ कर लें, क्योंकि आज के दिन है सेकेंड नवंबर और सेकेंड नवंबर के दिन ही इन्होंने अपनी प्राइजेस को रिवाइज़ कर दिया है, तो किसी को भी मौका नहीं मिला कि वो पहले जाके बाइक को परचेज़ कर लें। बहरहाल YBZ, YBZ DX और YBR अब इनकी आपको प्राइजेस न्यू मिल रही हैं और YBR G से एक्सपेक्टेड है कि जल्द से जल्द इसकी प्राइस जो है वो साढ़े तीन लाख रुपए टच कर जाएगी। उम्मीद है आपको जो नया साल मिलेगा वो YBR G की जो प्राइस होगी नए साल में वो होगी तीन लाख पचास हज़ार रुपये कम अज़ कम, जो जहाँ तक मुझे लगता है जिस तरह इंक्रीज़ हो रहा है, क्योंकि yamaha ने इस बार सबसे कम प्राइस बढ़ाई है और इनका कुछ पता नहीं लगना। अगले महीने हो सकता है कि ये आप सबको सरप्राइज़ कर दें और अपने बाइक्स की प्राइसेस को आउट ऑफ द वे जाके रिवाइज़ कर दें, कुछ भी पता नहीं है, कुछ भी हो सकता है। अब suzuki ने सबसे ज़्यादा अपने बाइक्स के अंदर प्राइस बढ़ाई है, उसके बाद honda ने अपने बाइक्स के अंदर सबसे ज़्यादा प्राइस को बढ़ाया है और इसके बाद yamaha, क्योंकि अगर हम honda की बात करें, honda ने अपने बाइक्स के अंदर मैक्सिमम प्राइस को इंक्रीज़ किया है पंद्रह हज़ार रुपये, जबकि yamaha ने अपने बाइक्स के अंदर सबसे ज़्यादा इंक्रीज़ किया है आठ हज़ार रुपये। तो डिफरेंस आ गया। फिर इस तरह आप कह सकते हैं कि सबसे लोएस्ट पे है yamaha, सबसे हाईएस्ट पे है suzuki.